नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चेनर पर बहुत बहुत स्वागत है रविवार को दिन सूरी का होता है और सूरीदेव का दिन माना गया है मानेता है कि जो वेक्ती प्रति दिन सुभा सूरी को जल अर्ग देता है उसके किसी भी चीज में कोई कमी नहीं होती है अगर आपके लिए हर रोज ऐसा संभव नहीं हो पाता तो आप रविवार के दिन सुबह ये काम करे सकते हैं जब भी आप इसनान करें आपको बस थोड़ा सा एक उपाय करना है चोकि आपकी किसमत बदल देगा क्योंकि रविवार को सुर्देव का दिन माना गया है आपको तामभी का लोटा लेना है उसमें शुद जल लेना है जो आपके यां शुद जल उपलब्द हो वहले आप उसमें अक्षद के कुछ दाने डाले लाल रंग के फूल डाले और लाल मिर्च के कुछ दाने डाले जो क सुबह उठें इसनान करें और आप यह लोटा तयार कर लें उसमें आप लाल मिर्च के 21 दाने ले लें और अक्षत के भी 21 दाने ले लें और फिर उसमें एक दो फूल आप ले लें और आप उस पानी में थोड़ा सा मिश्री या फिर चिरोंजी या फिर बताशा डाल सकते हैं जिससे कि आपके घर में मिठास बनी रहेगी आपके जीवन में जो भी वेक्ति आपको मिलेगा मिठा ही बोलेगा आपके लिए कोई भी बुरा नहीं बोल सकता अगर आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं तो परेशान ना होएं आप भगवान सूरी को अर्थ जरूर ना करें जो भी लोटा लेंगे आप वह स्टेल पीतल तांबे का होना चाहेंगे इस बात का ध्यान रखें सूर देव को जल अर्थ करने के लिए जल में रोली भी और लाल चंदन भी मिलाना है लाल पुष्प डाल सकते हैं आप और इसमें अक्षत के और लाल मिर्च के दान करते रेना हैं उस मंतर को आप बोलते रहें और अर्थ देते रहें अगर आप ऐसा पांच रवी वार तक करते हैं तो आपके जीवन में सारे संकट दूर हो जाएंगे और धंधाने की कमी महसूस नहीं होगी तो दोस्तों ऐसे ही कहीं उपाएं हैं जो हम आप लोग के लिए कर आते हैं आप हमारे और भी उपाई देखिएगा बहुत कारगर सिद्गों हैं लोगों के लिए आप भी उन उपाएं को करें और अपने जीवन को सार तक बनाए हमारे चैनल पर ना हैं तो सब्सक्राइब जरू कर लीजिएगा बेल आइकन की कंटी को प्रेस करना ना कर दो कर दो दोштवफ़ कर दो कर दो कर दोदाए जरू कर दो दोद्सक्राइब ग्रू कर य।